Hello subscribers, this is Aake knowledgexam में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम मिसलेनियस सीरीज़ में लाइकन को डिस्कस करेंगे। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, लाइकन टर्म को कॉइन किसने किया? तो वो किया थियोफ्रेस्टस ने, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आता है लाइकन टर्म को किसने कॉइन किया, तो वो होगा हमारे थियोफ्रेस्टस साहब। नेक्स्ट है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लाइकन से रिलेटेड अब डिस्कस करते हैं। जैसे कि भाई इसकी डिस्कवरी का श्रेय श्रेय किसको जाएगा, तो वो जाएगा तुलसाने को, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट है, फादर ऑफ लाइकेनोलॉजी की कौन है, तो वो है एरिक कैरियस। इसी तरीके से फादर ऑफ इंडियन लाइकेनोलॉजी कौन है, तो वो है डी डी अवस्थी। तो ये सारी बातें फैक्ट्स के रूप में हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है कि भाई लाइकन एग्जैक्टली होते क्या हैं, तो ये क्या है, it lichens are symbiotic association between algae and fungi. तो दो बंदों को हमेशा ध्यान रखना है, अगर लाइकन शब्द हमारे सामने आता है तो तुरंत हमारे दिमाग में दो लोग आ जाने चाहिए, वो कौन है, वो है एल्गी और फंजाई, ठीक है। अब इन्हीं से रिलेटेड क्या करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस करेंगे। तो पहला है हमारा एल्गल कंपोनेंट। अब लाइकन के अंदर जो एल्गी होता है उसे हम क्या कहते हैं, फाइकोबायंट कहते हैं। इसी तरीके से जो फंगल कंपोनेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं, माइकोबायंट। तो बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है भाई कि लाइकन के अंदर माइकोबायंट क्या है, तो वो हमारा फंजाई है, और फाइकोबायंट क्या है, वो हमारा एल्गी है, ठीक है। इसी तरीके से एक मास्टर स्लेव हाइपोथेसिस दिया था किसने, क्रॉम्बी साहब ने, ठीक। अब ये मास्टर स्लेव हाइपोथेसिस क्या है, होता तो लाइकन के अंदर सिम्बायोसिस है, लेकिन सिम्बायोसिस में भी क्या होता है, फंजाई हल्का सा डोमिनेंट नेचर शो करता है। तो इसी रिलेशनशिप को क्रॉम्बी ने क्या कहा था, मास्टर स्लेव रिलेशनशिप कहा था, ठीक है। दूसरा नाम इसके लिए क्या है, हीलोटिज्म। तो बेसिकली क्या हुआ, इसका मतलब क्या होगा एग्जैक्टली कि आ, दो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में एक इंडिविजुअल क्या कर रहा है, ज़्यादा डोमिनेंस दिखा रहा है, तो उसी को हम क्या कहेंगे, मास्टर स्लेव रिलेशनशिप कहेंगे, या फिर हीलोटिज्म संज्ञा उसे हम देंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो अब बात करेंगे कुछ टाइप्स ऑफ लाइकन्स की, ठीक है। वेरियस टाइप ऑफ लाइकन्स होते हैं, उनको देखते हैं। सबसे पहला टाइप है हमारे पास क्रस्टस लाइकन। अब ये कैसे होते हैं, ये एकदम फ्लैट होते हैं, इनका जो थैलस होता है वो एकदम फ्लैट होता है, पत्थरों से एकदम चिपका हुआ। अभी डायग्राम हमारे सामने आएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, हमें याद रखना है इनके एग्जाम्पल्स, ठीक। तो एग्जाम्पल के रूप में हमारे सामने तीन है, that is Graphis, Lecanora and Rhizocarpon. तो राइजोकार्पन का पिक्चर मैं आपको दिखाता हूँ, जिससे आप और क्लियर हो जाएगा कि क्रस्टस लाइकन बेसिकली होते क्या हैं। तो ये रहा पिक्चर हमारे सामने, तो देख पा रहे हैं जो एक पत्थर है उस पर क्या है, ये लाइकन एकदम चिपका हुआ है, एकदम फ्लैट है, ठीक है। तो इसी को क्या कहेंगे हम, क्रस्टस लाइकन कहेंगे, जिसका थैलस एकदम फ्लैट होता है और पत्थरों पर एकदम चिपका हुआ होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं टाइप को। हमारा दूसरा टाइप है फोलियस लाइकन। अब ये भी क्या होंगे, फ्लैट होंगे, लेकिन हल्का सा क्या होगा, लीफी स्ट्रक्चर होगा इनका। अभी डायग्राम देखेंगे, हमारे सामने आएगा। पहले एग्जाम्पल को देख लेते हैं। एग्जाम्पल में इसमें भी तीन है, that is Parmelia, Peltigera और फाइसिया। फाइसिया का पिक्चर मैंने लेके आया आपके लिए, चलिए उसको देखते हैं। तो देखिए ध्यान से देखेंगे तो ये बेसिकली फ्लैट स्ट्रक्चर ही हमको दिख रहा है, ठीक है, पिक्चर में, बट ध्यान से देखिए तो ये लीफी लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, तो फ्लैट तो है ही, साथ ही साथ लीफ जैसा है। तो ये कैसे टाइप के लाइकन होते हैं, ये होते हैं फोलियस लाइकन। तो फाइसिया का हमारा डायग्राम हमारे सामने है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं टाइप।
तीसरा टाइप है हमारा फ्रूटी फ्रूटिकोस लाइकन, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये सबसे well developed type of lichen होते हैं, एक हिसाब से श्रब की तरह दिखते हैं और ब्रांच्ड होते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल हमारे सामने है that is Cladonia and Usnea. Cladonia का पिक्चर मैं लेके आया हूँ, ये रहा। तो देखिए ध्यान से देखने पे पूरा पता चल रहा है कि देख कैसा है, छोटा सा श्रब जैसा दिख रहा है हमें ये लाइकन, और साथ ही साथ ब्रांच स्ट्रक्चर भी है। तो ये कैसा है हमारा फ्रूटिकोस लाइकन में की कैटेगरी में ये आते हैं, ठीक। तो सारे के सारे जो टाइप्स हैं उनके अंदर जो एग्जाम्पल्स आते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्हीं को हमें ध्यान रखना है कौन से टाइप का कौन सा एग्जाम्पल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे लाइकेंस के अंदर रिप्रोडक्शन। तो ज़्यादातर लाइकेंस मैक्सिमम क्या करते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करते हैं, ठीक। वेरियस स्ट्रक्चर्स वो बनाते हैं, तो उन स्ट्रक्चर्स के नाम एग्जाम में आ जाते हैं। तो पहला स्ट्रक्चर है हमारा सोरिडियम। तो अगर सोरिडियम टर्म आता है तो ये हमारा दिमाग में तुरंत क्लिक करना चाहिए कि ये क्या है, it is a asexual reproductive structure in lichen. इसी तरीके से दूसरा है हमारा इसीडियम और थर्ड है हमारा सिफेलोडियम। तो ये तीनों स्ट्रक्चर्स क्या हैं, एसेक्सुअल स्ट्रक्चर्स हैं, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स इन लाइकन, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट ये टर्म ही उठ के आ जाता है हमारे सामने एग्जाम में, हमें सही आंसर टिक करना होता है। नेक्स्ट है कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स। तो इससे तो भाई हज़ारों बार ये क्वेश्चन बना है कि लाइकन क्या होते हैं, गुड पॉल्यूशन इंडिकेटर होते हैं। भाई ऐसा क्यों? क्योंकि ये क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं एस ओ टू को लेकर, ठीक है। अगर एयर में एस ओ टू का कंसनट्रेशन बढ़ता है तो लाइकन क्या होंगे, मर जाएंगे, ठीक है। तो एयर पॉल्यूशन का बहुत अच्छा इंडिकेटर होता है। जहाँ पे भी पॉल्यूशन पॉल्यूशन बढ़ा बढ़ेगा किसी भी एयर में, वहाँ पे लाइकन्स मर जाएंगे और ये साफ साफ इंडिकेट करेगा कि वहाँ का एयर क्या है, बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूटेड है। तो इससे क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में बहुत बार बना है, आगे भी बनते रहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे कुछ वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स। इससे भी पहले हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे थे, अब एग्जाम ऐसे एग्जाम्पल्स देखेंगे जिनको कुछ कॉमन नेम से भी हम जानते हैं। और एग्जाम में क्या होता है, उनका या तो कॉमन नेम आ जाता है और उनका साइंटिफिक नेम पूछ लिया जाता है, या फिर उसका वाइस वर्सा साइंटिफिक नेम देके कॉमन नेम पूछ लेते हैं। तो उसको देखते हैं। पहला है हमारा क्लेडोनिया रैंगीफेरिना, ठीक है। इससे बहुत बार क्वेश्चन आया, इसका इसको दूसरे नाम से क्या जानते हैं, तो रेनडियर मॉस। तो हमें ध्यान रखना है क्लेडोनिया रैंगीफेरिना को हम लोग रेनडियर मॉस के नाम से जानते हैं, और ये किस रीजन में पाया जाता है, तो टुंड्रा रीजन में ये पाया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है डेट इज़ पार्मेलिया। इसको दूसरा नाम क्या है, रॉक फ्लावर। और साथ ही साथ ये ध्यान रखना है कि साउथ इंडिया में इसे एज अ फूड सोर्स के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा रोसेला टिंक्टोरा, सॉरी रोसेला टिंक्टोरिया। अब ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल क्यों है भाई, इसी से हम लोग अपना क्या करते हैं, लिटमस बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, लिटमस इंडिकेटर के रूप में हम लोग इससे इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो रोसेला टिंक्टोरिया से हम लोग क्या बना रहे हैं, लिटमस बना रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट और एग्जाम्पल देखते हैं।
फोर्थ है that is Usnea. Usnea में क्या है, इसको हम लोग दूसरे नाम से जानते हैं that is old man's beard. ठीक है, ओल्ड मैन बियर्ड किसका नाम है, उस्निया का। साथ ही साथ इसमें क्या होता है, इससे हम लोग उस्निक एसिड निकालते हैं। उस्निक एसिड क्या है, एंटीबायोटिक के रूप में भी इस्तेमाल होता है, that is broad spectrum antibiotic के रूप में इस्तेमाल होता है। तो याद रखना है कि एंटीबायोटिक जो है उस्निक एसिड वो हम लोग किससे निकालते हैं, उस्निया, जो कि एक क्या है, लाइकन है। ठीक, इसी तरीके से याद रखना है एक और example that is Peltigera canina. ठीक, इस लाइकन को कॉमन नेम है डॉग लाइकन। तो बहुत बार क्वेश्चन ये उठ के आ गया है कि भाई डॉग लाइकन किसे कहते हैं, तो वो होगा हमारा पेल्टिगेरा कैनिना। ठीक है, साथ ही साथ ये बात भी याद रखनी है कि हाइड्रोफोबिया के खिलाफ इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग। ठीक है, तो जो भी हाइड्रोफोबिक पेशेंट्स होते हैं उनमें हम लोग इनका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है हमारा last example that is Cetraria islandica. ठीक है, अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, तो भाई इससे एक डायरेक्ट क्वेश्चन आया था एक बार एडेड में, tgt biology में, तो क्वेश्चन यही आ गया था भाई आइसलैंड मॉस किसे कहते हैं, तो वो कौन है हमारा, सेट्रारिया आइसलैंडिका। तो ये इंपॉर्टेंट है, मैंने सिर्फ छः छः एग्जाम्पल्स लेके आया हूँ आपके सामने और इन्हीं से क्वेश्चंस लगातार बनते आए हैं, तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। So this was all in this session. Hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। In the end thanks for watching. This was RK signing off from the knowledgexam team.
काफी बड़ा है। तो जो गलत विकल्प है उनको हटा दीजिए।